Prasar Bharati अभिलेखागार की प्रस्तुति सदाबहार सुनहरे दौर का अनमोल खजाना।
आदाब। अरे हुजूर, आप यहाँ तशरीफ़ फरमाएं और हम आपके लिए दर दर की ठोकरें खा रहे
आदाब, आइए जनाब, आप तो दर दर की ठोकरें खाते फिर रहे हैं और हम हैं कि आपकी याद में रियाज पे रियाज पे रियाज किए चले जा रहे हैं और तिहाइयों पे तिहाइयाँ बजाते चले जा रहे हैं और आपका पता ही नहीं।
हैं। हुजूर, आपने सुना होगा देर आए दुरुस्त आए।
आप चाहे देर से आए या दुरुस्त आए, लेकिन सम पर ज़रूर आए।
<laughs> माफ़ कीजिएगा, मैंने आपको इंतज़ार करवाया आज बहुत
<laughs> और सुनाए। अब इंतज़ार का तो किसी ने कहा है कि इंतज़ार का आलम तन्हाई और गम, होने लगा दर्द जवां, हम हैं यहाँ और तुम हो कहाँ।
बहुत खूब। वहाँ
<laughs> और सुनाए।
मुझे ऐसा महसूस हो रहा है कि एक किसी शायर की इंटरव्यू करने आया हूँ।
शायर वायर तो खैर नहीं है, लेकिन लोगों ने ये भी कहा है कि तबले में जो बजता है वो भी एक तरह की शायरी है।
बहुत खूब। हुजूर, आपकी शायरी की बात तो हम फिर कभी कर लेंगे। आज जो सवाल हमारे जहन में सबसे पहले आता है वो ये है कि आपने तबला बजाना कब से शुरू किया?
एक आर्टिस्ट के घर में कभी ऐसा कोई समय फिक्स नहीं होता जबकि आज से सुनिए आपने तबला शुरू कर दिया वगैरह वगैरह। हम मतलब बचपने से ही तालीम शुरू हो जाती है, पैदा होते ही समझिए।
जी।
मेरे साथ बिल्कुल ऐसे ही हुआ। जब मैं पैदा हुआ था तो मैं पहला लड़का था फैमिली में, मेरे से पहले 3 सिस्टर थीं और फादर को हमेशा ये रहता था कि कोई लड़का पैदा हो तो उसको सिखाया जाए, तालीम दी जाए। तो जब मैं पैदा हुआ तो उनकी तबीयत ठीक नहीं थी, तो वो हॉस्पिटल तो नहीं आ सके, लेकिन जब 2 दिन बाद मुझे घर लाया गया तो जब उनके हाथ में मुझे दिया गया तो उन्होंने पहला काम ये किया कि मुझे करीब लेके और मेरे कान में शुरू हो गए धा धिन धिन धा। <laughs> 2 दिन का बच्चा, और ये जो तालीम शुरू वहाँ से हुई, तो ये एक हिसाब है जो बनता चला गया। तो बचपने से ही मतलब ये था कि कभी पतीलियों पे बजा रहे हैं, तो टेबल पे बजा रहे हैं, तो पता नहीं क्या क्या ऐसे चल रहा है। आप स्कूल में चले गए तो बेंचों पे बजा रहे हैं और टीचर परेशान हुई जा रही है। तो बहुत देर तक बोला गया, जब नहीं सुने तो उस क्लास के बाहर भी भेज दिया गया। उस वक्त बड़ा पॉपुलर पनिशमेंट ये हुआ करता था कि क्लास के बाहर आप घुटनों पे मतलब नील डाउन हो जाइए, इस टाइप की सिचुएशन।
जी।
तो अब वो नील डाउन हुए हैं तो वैसे यहाँ बज रहा है और यहाँ बज रहा है और यहाँ ऐसे ही, मतलब पता नहीं क्या एक तरह का शौक ऐसा पड़ गया तबले का। तो बचपने से ही मतलब 2-3 साल की उम्र से ही मतलब अपने टेबलों पे बजाना और ये सब शुरू हो गया था।
Zakir साहब, ज़िंदगी के हर मोड़ पर हर बात के लिए जो पहला कदम है वो बहुत अहमियत रखता है, और अगर कहीं ये पहला कदम किसी आर्टिस्ट की पहली परफॉर्मेंस से जुड़ा हो तो उसकी अहमियत और भी ज़्यादा बढ़ जाती। तो आपने स्टेज परफॉर्मेंस के लिए अपना पहला कदम कब रखा?
तो पहला जो प्रोग्राम मेरा हुआ है, पहले तो ये बता दूं कि एक आर्टिस्ट के लिए पहला प्रोग्राम बहुत बहुत ही ज़्यादा अहमियत रखता है, क्योंकि उसमें जो रिएक्शन, जो ऑडियंस का प्यार, जो उनका जो आपकी तरफ श्रद्धा है जो मिलती है, उसी से हमारा जो है वो बनता है कॉन्फिडेंस जिसको कहते हैं।
जी। जी।
तो मेरे साथ जो हुआ ये एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग वाक़या हुआ। हुआ ये कि जब मैं 4-5 साल का था तब से मैं फ़ादर के साथ प्रोग्रामों में आता जाता था। तो एक बार मैं करीब 7 साल का था तो मैं प्रोग्राम में गया, तो मेरी आदत थी कि मैं उनके पीछे स्टेज पे बैठा करता था। तो मैं बैठा हुआ था और वो उस्ताद अली अकबर ख़ान साहब के साथ बजा रहे थे। तो पीछे तबला एक एक्स्ट्रा पड़ा रहता था, तो वो मेरी गोद में था। तो वो जब भी बजाएँ और मैं कुछ इतना एक्साइटेड हो गया कि मैं भी उस पर बजाने लग गया। तो वो एक दो बार तो मुझे देखे, लेकिन उसके बाद फिर उन्होंने पता नहीं अली अकबर ख़ान साहब की तरफ भी देखा और कुछ ऐसी कुछ उनमें कुछ अंडरस्टैंडिंग हुई, तो उन्होंने मुझे मुड़ के मुझसे कहा बजाएगा?
जी।
अब मैं भी मतलब बच्चा, मुझे क्या पता कि क्या सिचुएशन है, मैंने भी कह दिया हाँ बजाऊंगा <laughs> क्यों नहीं। तो अब उन्होंने फिर मेरे फादर हट गए, हाँ, वहाँ से, और मुझे बिठा दिया।
अच्छा,
और उस वक्त मेरा एक्चुअली आप देखें तो पहला लेसन, फॉर्मल लेसन उन्होंने मुझे वहाँ दिया स्टेज पे।
तो आप कॉन्शियस नहीं हुए?
नहीं, उन्होंने कहा कि देखो बेटा ये 3 ताल है 16 मात्रे का, और इसमें ठेका आपने ना दिन दिन ना ना दिन ना जो है वो बजाना है, वो बाकी देख लेना जो भी इच्छा हो। तो मैं बैठ गया। अली अकबर ख़ान साहब भी इतने प्रेम से मेरे साथ उन्होंने गत शुरू कर दी। अब मैं करीब, मेरे फादर का कहना है कि करीब आधा घंटे मैं उनके साथ, अली अकबर ख़ान साहब के साथ बजाया, 7 साल का था, इतने बड़े कलाकार के साथ।
अच्छा।
तो ये एक तो मेरे लिए बहुत ही बहुत ही बड़ी बात हुई कि उस्ताद अली अकबर ख़ान साहब के साथ मेरी स्टेज की ओपनिंग हुई।
जी, बेशक।
और एक तरह से जब बाद में मैं जब ज़रा उम्र बढ़ गई तब सोचा कि मैंने ये क्या <laughs> गड़बड़ करी कि अली अकबर ख़ान साहब के साथ बैठ गया। तो इन मेरे हिसाब से वो मेरा सबसे बड़ा पहला और बड़ी अहमियत का प्रोग्राम वो था।
वैसे तो Zakir साहब, हम हर रोज़ अपने चेहरे पर नकाब लगाए रहते हैं और वक्त और सिचुएशन के हिसाब से झूठ बोलते रहते हैं, चेहरे पर चेहरे लगाते रहते हैं, मगर कभी ऐसा हुआ हो कि आपने जानबूझकर झूठ बोला हो और आप पकड़े गए हो?
हाँ जी, तो झूठ तो मैंने अपने मतलब बच्चे लोग तो हमेशा कभी कभी टॉफ़ी के लिए पता नहीं किस किस चीज़ के लिए झूठ बोलते हैं। मैंने भी अपने म्यूज़िक के लिए बड़ा झूठ बोला है।
अच्छा।
हाँ, क्या हुआ करता था, जब मैं छोटा था तो हमारी माताजी की ये इच्छा थी कि हम डॉक्टर बने। तो ऑब्वियसली उस ज़माने में डॉक्टर बनना बड़ा पॉपुलर था और फिर इंजीनियर सेकंड आते थे। आजकल तो बिजनेस मैनेजमेंट ज़्यादा है। तो इन एनी केस, तो वो मुझे मना करती रहती थी कि प्रोग्राम में ना जाओ। तो मैं क्या किया करता था, जब फादर के लिए लेटर आते थे कि इनको बुलाया जा रहा है कहीं बजाने के लिए और वो अगर ना हो तो मैं लेटर इंटरसेप्ट कर लिया करता था बीच में से ही। तो अब वो पढ़ के मैं जवाब लिखता था कि उस्ताद अल्लाह रखा खान साहब, my father is not available but I am definitely available, तो अगर आप चाहें तो मैं आके आपके प्रोग्राम बजाने को तैयार हूँ।
ji
बहुत से लोग तो कोई नोटिस नहीं लेते थे, लेकिन कुछ ऐसे भी लोग थे जो नोटिस ले लिया करते थे कि हाँ भाई चलो उनका लड़का ठीक बजाता होगा, बुला लो।
जी।
तो मुझे बुला लेते थे। तो अब हम चले जा रहे हैं तो क्या होता था, घर से निकलते थे बोल के कि स्कूल जा रहे हैं। रात को किसी तरह से 2-3 कपड़े स्कूल के बैग में रख लेते थे। और क्या होता था, मेरे दोस्त 2-3 इस मामले में मेरे साथ टीम थी पूरी, तो सब अपना अपना पैसा जमा करते थे, वो भी है। अच्छा, ऑर्गेनाइजर से बोल देता था कि टिकट के लिए पैसे भेज दीजिए, वो भी इंटरसेप्ट कर लेता था बीच में। और बच्चे लोग दूसरे भी अपने कुर्ते उर्ते लेके 2-3 अपने अपने बैग में ले आते थे। तो क्या करता था, मैं स्कूल जब पहुंचता था तो उनको अपनी किताबें दी, उनसे कपड़े लिए, अपने कपड़े जमा किए, बैग में डाले, और तबला तो मैं पहले ही गायब कर लेता था, तो वो लेके अपने निकल भागे स्टेशन की तरफ। और अब खड़े खड़े थर्ड क्लास फर्स्ट में चले जा रहे हैं और जाके पटने में, बनारस में, कहाँ कहाँ प्रोग्राम 12-13 साल की उम्र में जाके मैं अकेले बजाया करता था। और यहाँ हमारी माँ परेशान हो जाया करती थी। तो एक बार तो बड़े जोर से पकड़े भी गए और स्टेशन पे जाके पकड़े गए।
कैसे?
बस माता जी की समझ में आ गई कि कुछ गड़बड़ है। 2-3 बार जब मैं ये कर गया मामला तो उन्होंने ध्यान रखना शुरू किया। तो उन्होंने ऐसा पकड़ा मुझे और ऐसी पिटाई करी कि स्टेशन पे मैं पहुंचा और वो वहां मौजूद, <laughs> हाँ मियाँ कहाँ जा रहे हो, <laughs> ऐसी सिचुएशन हो गई। तो पकड़े गए, घर लाए गए और घर ला के खूब पिटाई विटाई करी गई। और उसके बाद से फिर ये मैं नहीं कर पाया, लेकिन 2-4 साल बड़े मज़े लिए।
<laughs>
<laughs>
Zakir साहब, जैसा कि आप भी ये महसूस करते होंगे कि वक्त के साथ साथ दुनिया में ताल्लुकात बदलते हैं, रिलेशनशिप्स बदलती हैं, माहौल बदलता है और हर चीज़ धीरे धीरे बदलती रहती है। तो हमने उस्ताद और चेले के रिलेशनशिप के बारे में, उनके ताल्लुकात के बारे में बहुत कुछ सुना है, तो हम ये जानना चाहेंगे क्या ये भी रिलेशनशिप बदल रही है?
वह गुरु शिष्य परंपरा ये हमारे हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत की एक बड़ी पुरानी सभ्यता है जो चली आ रही है।
पुराने ज़माने में और अब के ज़माने में चेले और गुरु का संबंध बहुत बदल गया है। पहले तो चेले अपने आप अपनी जान निछावर कर देते थे गुरु पे। एक किस्सा मैं आपको बताऊं, हमारे आचार्य उस्ताद अलाउद्दीन खान साहब, अली अकबर खान साहब के पिता, उनका है कि जब वो सीखना चाहते थे, उनको संगीत सीखने की बड़ी इच्छा थी, तो कोई किसी ने उनसे कहा कि वहाँ किसी नवाब के रामपुर के या जो है वहाँ चले जाओ, वहाँ उस्ताद वज़ीर खान साहब हैं, वो आपको सिखाएंगे।
जी। अच्छा।
तो वो वहाँ चले गए और वो दिन रात वहाँ खड़े रहते थे दरवाजे के बाहर कि आप मुझे शिष्य बना लें, लेकिन वो मानते कहाँ। तो बहुत दिन जब निकल गए और कोई माना नहीं, तो एक बार जब वज़ीर खान साहब कहीं जा रहे थे तो उन्होंने अपने आप को अलाउद्दीन खान साहब ने टांगे के सामने उनके गिरा दिया।
अच्छा।
हाँ बिल्कुल, और ये कहा कि बस अब या तो आप मेरी जान ले लीजिए, मेरे ऊपर से तांगा निकाल लीजिए, या मुझे शिष्य बना लीजिए, दोनों में से एक काम करिए, मैं यहाँ से हटने का नहीं। तो फिर वज़ीर खान साहब ने सोचा कि चलो इतनी जब उसकी श्रद्धा है तो बना ही लेते हैं, तो शिष्य बना लिया। लेकिन जब गुरु शिष्य बनाता है और तालीम देता है तो गुरु दक्षिणा भी मांगता है।
जी। बेशक।
तो जब बहुत तालीम दी उन्होंने, और उन्होंने ये सोचा कि ये अलाउद्दीन खान साहब इतना अच्छा बजाने लग गए हैं तो उनके ख़ानदान में कोई अगर बजा रहा होगा तो उसके लिए मुश्किल ना हो। तो ये भी एक तरह की सोच गुरु के दिमाग में होती है। तो उन्होंने गुरु दक्षिणा क्या मांगी अलाउद्दीन खान साहब से कि 10-15 साल रियाज करवा के उनसे कहा कि तुम सरोद सीधे हाथ से नहीं बजाओगे।
अच्छा।
जी। और उन्होंने सीधे हाथ से 15 साल सरोद का रियाज किया और गुरु दक्षिणा तो देनी है, उन्होंने हाथ जोड़ के मान ली गुरु की बात। और उसके बाद से फिर से शुरू किया उल्टे हाथ से सरोद बजाना, और अपनी पूरी श्रद्धा के साथ उन्होंने फिर रियाज किया और फिर तालीम की, और हमारे हिंदुस्तान के इतने बड़े कलाकार वो बने और हमेशा उल्टे हाथ से सरोद बजाए, कभी उन्होंने उसको सीधा नहीं किया।
बेशक। जी। वाह।
तो ये एक अलग गुरु की श्रद्धा है। और आजकल तो ऐसा हो गया है कि हेलो how are you, क्या हाल है, और चले आ रहे हैं। और आजकल तो यूनिवर्सिटीज़ में और कहीं भी जाके आप सीख सकते हैं, पैसे दिए और सीखना शुरू कर दिया तो चले आ रहे हैं, अरे गुरुजी आज हमने वो बप्पी लहरी का गाना सुना था तो उसमें तो ऐसा अच्छा रिदम बजा है, आप हमको वो सिखा दीजिए, तो हम जाके ज़रा कॉलेज के सोशल में वो ज़रा रिदम बजाएंगे और इसका मज़ा लेंगे। तो ये एक अब अलग परंपरा शुरू हो गई है गुरु शिष्य की।
जी।
<laughs>
Zakir साहब, आपने शुरू शुरू में तबले की शायरी के बारे में हमें कुछ बताया था, तो हम ये चाहते हैं कि अब आप तबले की शायरी में से दो चार शेर हमें और हमारे दर्शकों को सुना दें।
तबला, मैं आपको बता दूं कि तबले की शायरी का मतलब ये हुआ कि जो पुरानी पुरानी जो बंदिशें हैं, जो ऐसी ऐसी चीज़ें बड़े बड़े उस्तादों ने बांधी हैं, उसको तबले की शायरी कहते हैं।
जी।
बल्कि एक ऐसी भी बंदिश होती है तबले में जिसको वाकई शायरी का ही अंदाज़ होता है, जो कि जिसको कि कायदा कहा जाता है।
जी।
अब कायदा जब बजता है तो उसमें रदीफ़, काफिया, वज़न, सब चीज़ों का एक अंदाज़ पेश किया जाता है। एग्जाम्पल समझ लीजिए ऐसे कि दिल्ली का कोई कायदा मैं बजाऊं तो धाते धाते धाधा तिटे धागे तिन्ना गेना जो बोल है, अब ये जो तिन्ना गेना जो आखिर में आया है और ये 8 मात्रे का जो वज़न है, जो बोल धाते धाते धा धा तिटे धागे तिन्ना गेना, तो अब यही वज़न चलता रहेगा। अगले जो इसकी बंदिशें बनेंगी, जो इसके अगले शेर जो आएंगे, पहला शेर दूसरा ऐसे, तो हर चीज़ में यही वज़न चलता रहेगा और ये जो तिन्ना गेना जो आया है इसी पे ख़त्म होता रहेगा।
जी। अच्छा,
तो अब धाते धाते धाधा तिटे धागे तिन्ना गेना, धाते धाते धाधा तिटे धागे तिन्ना गेना, अब ये तिन्ना गेना, अब धाते धाते धाधा तिटे धाधा तिटे धाधा धाते धाते धाधा तिटे धागे तिन्ना गेना, जब भी ख़त्म होगा वो तिन्ना गेना पे ही ख़त्म होगा।
वाह। जी।
तो वो एक वो रदीफ काफिया जो है वो मिलता चला जाएगा, बनता चला जाएगा और आखिर तक यही रहेगा। तो ये एक तरह की तबले की शायरी हुई, बोलों को कहाँ से कहाँ काट तराश करनी।
अच्छा।
और इसी तरह की बहुत सी चीज़ें जैसे कि हिरन परन, गेंद परन,
जी जी,
रेले, तो हर चीज़ का एक अपना अंदाज़ है। तो मैं आपको एक कायदे का भी अंदाज़ बताता हूँ।
ज़रूर।
तो कायदा धाते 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 धागे तिन्ना गेना, धाते धाते धा धाते धागे तिन्ना गेना। तो ये तिन्ना गेना पे ध्यान रखें क्योंकि ये तिन्ना गेना ही बजता चला जाएगा हर नए बल पे। तो धाते धाते,
बहुत खूब,
बहुत बहुत शुक्रिया। तो अब सुने हिरन परन। उसका मतलब ये हुआ कि जैसे हिरन की जो उछाल है, जब वो दौड़ता है तो उसकी जो उछाल होती है उसका एक अंदाज़ ये बोल में पेश किया जाता है। तो उसका बोल पहले सुन लें और फिर तबले से सुनाता हूँ। तो बोल तीन ताल में है, धा दिन दिन ना धा दिन दिन ना धा तिन तिन ना तिट तिन धर धर धा धर धर धा धर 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 धा कृत धा तड़न ना कृत धा तड़न ना कृत धा तड़न ना कृत धा।
बहुत खूब,
तो ये तड़न ना कृत धा अंदाज सुनिए, तिन तिन ना।
बहुत अच्छे,
thank you जी। अब गेंद परन। तो ये गेंद परन मतलब ये समझिए कि जैसे बॉल को जब फेंका जाता है गेंद को हवा में तो कैसे उछल के ऊपर जाती है और फिर गिरती कैसे है, तो उसका ये अंदाज है। तो ये सुनिए, तिन तिन ना तिट तिन तिन ना ता धना कृत ता तकट धना कृत ता तकट तट तकट तट तक तक दी गिन ता धर कृत तक ता धर कृत तक ता धर कृत तक ता।
बहुत खूब।
तो ये अंदाज तबले में।
जी।
और
अब रेला, तो रेला बहुत से लोगों ने इसके अलग अलग उदाहरण दिए कि रेले का मतलब क्या है या रेला आया कहाँ से।
जी
बहुत से लोग बोलते हैं कि ये उर्दू का लफ्ज़ है, जैसे कि अब जब पानी बड़े ज़ोर से आता है तो कहते हैं कि पानी का रेला आया, तो वो अंदाज़, यानी जैसे बारिश गिरी कुछ हुआ, तो वो अंदाज़ तबले में पेश किया जाता है।
जी।
दूसरा तरीका है कि लोग कहते हैं कि जब बड़े बड़े उस्तादों ने जब पहले पहले रेल को देखा, इंजन कोयले का चला जा रहा है बहुत तेज़, तो उससे बड़े प्रभावित हुए। और एक बोल है हमारे तबले में धीरे धीरे, उसको लेके बड़ी तेज़ एक बहुत फास्ट कॉम्पोजिशन उन्होंने कंपोज की, बंदिश को बनाया और उसका नाम रेल पे रखा रेला। तो ये जो दो उदाहरण रेले के हैं ये मैं आपके सामने पेश करता हूँ। तिन तिन ना। तो पहले एक पानी वाला अंदाज सुनिए कि वर्षा कैसी होती है। तिन तिन ना।
हुजूर, अक्सर दर्शकों को ये ख्याल रहता है कि बाकी जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं जैसे सितार है, सरोद है, संतूर है, वो तो बजाना और उसे सीखना तो बहुत मुश्किल होता है, लेकिन जो तबला है ये सीखना बहुत आसान है। तो इस आसान दिखने वाली चीज़ को सीखना और बजाना कितना मुश्किल है, ये आज बता दीजिए।
<laughs> ये तो एक ऐसा गलत मतलब आइडिया लोगों में पड़ गया है कि तबला बहुत ही आसान है। ऐसी कोई बात नहीं है। अब जैसे कि बड़े बड़े कलाकारों ने 20-20 साल तक 10-10 घंटे 12-12 घंटे रोज़ रियाज़ किया इस कला को सिद्ध करने में। ये एक साधना है जिसको सिद्ध किया जाता है। तो ऐसा कोई काम नहीं है जो आसान हो। किसी चीज़ को भी आप ठीक से करना चाहें तो उसमें थोड़ा सा मेहनत ज़रूर, थोड़ी सी मेहनत ज़रूर लग जाती है। तबला एक बहुत ही मुश्किल साज़ है और वो इसलिए मुश्किल है कि तबला प्लेयर को पहले तो डांस, गाना, इंस्ट्रूमेंट, ये सब चीज़ों का ज्ञान होना चाहिए, क्योंकि एज ए संगतकार उसको लोगों के साथ बजाना है तो वो क्या कर रहे हैं, उनका टेम्परामेंट क्या है, इस राग में क्या-क्या चीज़ों का उपयोग किया जा सकता है, ये सारी चीज़ें उसको पता होनी बहुत ज़रूरी हैं।
बेशक।
तो ये तालीम है चाहिए। प्लस एक तरह का साइकोलॉजिस्ट होना चाहिए तबले को, कि उसको आर्टिस्ट का टेम्परामेंट समझना है 2-3 मिनट में कि आर्टिस्ट को क्या चीज़ चाहिए और उस अंदाज से बजाना। तो ये एक और मुश्किल सी बात है। और तीसरी चीज़ तो ये है कि तबले में इतनी पुरानी प्राचीन चीज़ें बजती हैं और तबलों में बोलों का निकास, उंगलियों का उपयोग, हर तरह का कोऑर्डिनेशन, मतलब उल्टे हाथ को ऐसे बजाना जैसे सीधा हाथ बज रहा है, एक राइट हैंडर के लिए एक बड़ी मुश्किल सी चीज़ है।
जी।
ये सारी चीज़ों का कोऑर्डिनेशन करना, उनको साथ में मिला के बजाना, ये बड़ी मुश्किल चीज़ है। तो ये एक मिसकॉन्सेप्शन है कि तबला बहुत ही आसान चीज़ है। ये मैं चाहूँगा कि लोग समझ लें कि ये ऐसा नहीं है।
हुजूर, ये आपकी बिखरी हुई जुल्फ़ों से बहुत लोग परेशान रहते हैं, तो क्या आप ये लोगों को परेशान करने के लिए अपनी जुल्फ़ें बिखेरते हैं या ये खुद ही बिखर जाती हैं?
<laughs> जुल्फ़ों के बारे में तो ये कहना है कि जुल्फ़ें संवारने से बनेगी ना कोई बात।
जी।
तो लोग तो एक एक डेढ़ डेढ़ घंटा जुल्फ़ें संवारने में निकाल देते हैं, हम 2-4 घंटे में जुल्फ़ें बिखेर लेते हैं।
बहुत खूब।
तो मैंने कभी भी, मेरे ख्याल से 15-20 साल हो गए हैं कि ब्रश साथ रखता ज़रूर हूँ लेकिन यूज़ नहीं करता, पता नहीं क्यों, हमेशा बस नहाया और जैसे हैं वैसे ही छोड़ दिया, तो वो चला आ रहा है तो वैसे ही रख दिया। अभी उसको मैंने चेंज नहीं किया और ना ही करने की इच्छा है। अब कौन, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और कोई और कहेगा तो उसका सबसे ज़्यादा शुक्रिया।
नहीं, माशाअल्लाह अच्छे लगते हैं आप ऐसे भी। <laughs>
<laughs>
ज़ाकिर साहब कहते हैं कि गिला अपनों से किया जाता है या अपने से किया जाता है। अब ये भी सच है कि तकदीर हमारी अपनी होती तो कोई गिला, कोई शिकवा, कोई शिकायत आपको अपनी तकदीर से।
ये सवाल बड़ा अच्छा है, क्योंकि एक ज़माने में क्या हुआ था, मुझे क्रिकेट खेलने का बड़ा शौक़ था, तो मैं अपनी स्कूल के लिए क्रिकेट खेला करता था, तो मैं विकेट कीपर था।
जी।
तो एक ज़माना ये भी आया कि मुझे बॉम्बे स्कूल्स के लिए, टीम के लिए ट्राई आउट्स के लिए भी बुलाया गया था।
अच्छा।
तो मैं गया था, तो वहाँ किरमानी साहब भी थे, हम सभी लोग थे। तो वो क्रिकेट खेलते खेलते क्या हुआ कि मेरी उंगली, ये वाली उंगली टूट गई।
जी।
तो क्रिकेटर तो नहीं बन पाया, घर आया, खूब मार पड़ी फादर से कि तबला बजाना है और हाथ तोड़ते फिर रहे हो इधर से उधर, तो अब तबले पे ही जोर दो। तो तब से क्रिकेट का बंद हो गया मामला। और अब जब क्रिकेट देखता हूँ और सुनता हूँ कि कपिल देव और गावस्कर वगैरह कितना पैसा कमा रहे हैं, तो ये बड़ा गिला होता है कि यार मैं भी क्रिकेटर होता <laughs> तो आज को पता नहीं कौन से रेजर का या कौन से शेविंग फोम का मैं भी एडवर्टाइजमेंट कर रहा होता और खूब पैसे बनते। तो बस ये एक गिला एक रह गया और बाकी सब ठीक है।
जी। ज़ाकिर भाई, बड़े अफसोस की बात है कि जो तबला प्लेयर है उस पर जब वो स्टेज पर होता है तो दर्शकों की निगाह या तो पड़ती है या नहीं पड़ती, और अक्सर ये देखा गया है कि वो किसी न किसी दूसरे फनकार की छाया में रहता है। तो छाया में रहना वैसे तो अच्छी बात है, लेकिन शोहरत की धूप जो है वो उस तक नहीं पहुंच पाती। तो क्या आपको बुरा नहीं लगता?
ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल है, क्योंकि इस विषय पे मैं बहुत ज़माने से सोच रहा हूँ और मेरे ख़्याल से और तबला वादक भी सोचते रहे होंगे, क्योंकि क्या है कि हम लोगों के लिए एक बड़ी मुश्किल बात हो जाती है। जब तबला प्लेयर स्टेज पर चढ़ता है, मंच पर जाता है, तो वो अपनी इज़्ज़त अपने हाथ में लिटरली लेके स्टेज पर जाता है।
जी
और वो यूं कि तबला प्लेयर को पता नहीं है कि कलाकार जिसके साथ उसने बजाना है वो क्या बजाएगा, कौन सा ताल बजाएगा, कौन सा राग बजाएगा और किस टाइप से बजाएगा, कोई आइडिया नहीं होता। स्टेज पर जाकर 5 मिनट के अंदर जब वो शुरू होता है, उसी में तबला प्लेयर को जज करके उसका अंदाज़, उसका अंदाज़ बयां जिसको कहते हैं, और ताल कौन सा है, मात्रे कितने हैं, ये सारा उसी वक्त जज करके उसको बजाना है। अगर भगवान ना करे कभी ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि कोई अजीब सा कुछ वो कलाकार शुरू हो जाए और तबला प्लेयर को अगर 5-10 मिनट लग गए समझने में, तो उसका 20 साल का रियाज सारा धरा का धरा रह जाता है।
जी।
ऑडियंस ये कहती है कि उससे हुआ नहीं, लेकिन वो नहीं समझ पाती कि कलाकार को तो पता है उसने क्या बजाना है, तबला प्लेयर को तो पता नहीं है, तो उसको तो पता करना है। तो ये सारी चीज़ें हैं। और इतना सब होने के बाद भी तबला प्लेयर पर फोकस इतना नहीं होता था। एक ज़माने में तो बिल्कुल ही नहीं होता था, अब तो फिर भी थोड़ा होने लग गया है। लेकिन अभी भी ऐसा लगता है ना कि अब जैसे कि कोई आर्टिस्ट तो मर्सिडीज़ में प्रोग्राम पर जा रहे हैं और जो तबला प्लेयर जो है वो बस की लाइन में खड़े हुए हैं तबला लेके कि अब बस आएगी तो बैठ के वहीं उसी हॉल में उन्होंने पहुंचना है जहाँ ये गए हैं। और कभी-कभी तो ये भी होता है कि अपने मेन आर्टिस्ट तो फ्लाई कर रहे हैं जे क्लास में बैठे हुए इंडियन एयरलाइंस में, और तबला प्लेयर थर्ड क्लास में 3 टायर में चले जाते हैं। मेरे साथ भी ऐसा हुआ कई बार कि मैं अपने 8-8 घंटे 10-10 घंटे खड़ा हुआ तबला लेके थर्ड क्लास में सफ़र कर रहा हूँ, उस्ताद अल्लाह रखा खान साहब का लड़का, और बजाने के लिए पहुँच रहा हूँ। और ऐसा भी कई बार हुआ कि किसी घर पे बजाने गए हैं और एज ए आर्टिस्ट हम बजा रहे हैं, लेकिन मेन आर्टिस्ट बाकी लोगों के साथ डिनर ले रहे हैं और तबला प्लेयर किचन में बैठा हुआ किसी और के साथ खाना खा रहा है।
जी।
तो ऐसी भी सिचुएशंस हमने देखी हैं।
वैसे सच तो यह है कि आपको तो माशाअल्लाह शोहरत और दौलत और इज़्ज़त से अलग नहीं रखा गया।
हाँ, मेरे लिए तो, मैं अपने लिए ज़्यादा जिक्र नहीं करना, मैं बहुत ही इस मामले में बड़ा, मतलब मेरे लिए बहुत ही, मतलब मैं फॉर्चुनेट हूँ, ये समझिए मैं बहुत लक्की हूँ, क्योंकि मुझे बहुत बड़े-बड़े कलाकारों का सहयोग मिला, उनका सपोर्ट मिला, और इतने बड़े बाप का बेटा हूँ, इस वजह से मुझे थोड़ा-सा और अटेंशन मिला।
अच्छा, Zakir भाई, हमें ऐसा पता चला है कि आप तबले के साथ साथ गाते भी बहुत अच्छा हैं, तो हम चाहेंगे कि आप हमें कुछ सुनाएं।
ये बात है। <laughs> मैं ज़रूर गाऊंगा, लेकिन आप माइक्रोफोन लेके शावर में आ जाइए <laughs> क्योंकि मैं तो शावर में ही गाता वाता हूँ। लेकिन क्या है कि हम लोगों को तालीम तो मिलती है थोड़ी बहुत गाने की भी और इस हर चीज़ की, लेकिन क्योंकि आप सबको गवाते रहते हैं, मैं इसलिए गाने वाला नहीं आज। अब जो है वो है, इस पे ही रहने दीजिए।
और हम शावर में जा नहीं सकते।
आप जा नहीं सकते और मैं आपको जाने नहीं दूंगा, तो बाकी सब ठीक है।
<laughs>
<laughs>
तो अब वक्त की पाबंदी है, वरना आपके साथ बातें करने का बहुत मज़ा आ रहा था।
जी, बहुत मज़ा आ रहा था। आप फिर आएँ, फिर कभी ज़रूर बात होगी।
तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।
खुदा हाफ़िज़। हमारे विपिन जी ये तो सबसे गवाते रहते हैं, मुझे तो इनके लिए गाने की कोई इच्छा नहीं है, क्योंकि ये सबको अपना मुंह खुलवा के पता नहीं सबका पता नहीं क्या क्या करवाते रहते हैं। लेकिन आपकी हमारी दोस्ती तो ऐसी हो गई है अब कि आपके लिए मैं एक दो बोल कह देता हूँ, क्योंकि अब ये उठ के चले हैं तो इनके उठ के चलने पर एक पुराना गाना मुझे याद आ गया, तो वो मैं आपके सामने पेश करता हूँ। <clears throat> मैं ये सोच कर उसके घर से उठा था कि वो रोक लेगी, मना लेगी मुझको। हवाओं में लहराता आता था दामन के दामन पकड़ के बिठा लेगी मुझको। कदम ऐसे अंदाज से उठ रहे थे कि आवाज़ दे के बुला लेगी मुझको। मगर उसने रोका न उसने मनाया, न दामन ही पकड़ा, न मुझको बिठाया, न आवाज़ ही दी, न वापस बुलाया। मैं आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता ही आया, यहाँ तक कि उससे जुदा हो गया मैं।
बातों बातों में मुलाकातों में हमने कहा क्या, उनसे सुना क्या, जिनसे मिले हम उनसे मिलो तुम। बातों बातों में, बातों बातों में, बातों बातों में, बातों बातों में।